हेलो एवरीवन, गुड मॉर्निंग। स्वागत है आप सभी का online study zone में। जैसा कि आप सभी को पता होगा कि इस चैनल पे हर संडे को मॉर्निंग में Weekly Current Affairs कराई जाती है। यानी आज के इस वीडियो में हम कवर करेंगे पिछले एक सप्ताह 23 अगस्त से 29 अगस्त के जो भी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस बनी है करंट अफेयर्स की, वो सारी की सारी इस वीडियो में देखेंगे। तो आप इस वीडियो को पूरा एंड तक ज़रूर देखें और लास्ट में अपना स्कोर नीचे कमेंट्स करके बताएं कि आपने आउट ऑफ 35 से कितना स्कोरिंग किया। तो चलिए शुरू करते हैं। तो आज के इस कमाल के वीडियो का फर्स्ट क्वेश्चन हमारा ये बनता है कि हाल ही में किस राज्य को पल्लीकुट्टम राष्ट्रीय पुरस्कार से सम्मानित किया गया? पल्लीकुट्टम राष्ट्रीय पुरस्कार से किस राज्य को सम्मानित किया गया? तो right answer will be option B, Nagaland. मैं आपको बता दूं कि स्कूल को शिक्षा के क्षेत्र में नवाचार के लिए इस पुरस्कार से नागालैंड को सम्मानित किया गया। पिछले वीक में नागालैंड से रिलेटेड हम लोगों ने एक और क्वेश्चन देखा था जो कि येलो चेन नामक ई कॉमर्स प्लेटफॉर्म को लॉन्च किया गया था यहाँ के सरकार के द्वारा। नागालैंड की राजधानी क्या होती है? कोहिमा। यहाँ के सीएम कौन है? न्यूफियो रियो। राज्यपाल की बात करें तो आर एन रवि और लोकसभा और राज्यसभा में सीटों की संख्या एक के बराबर है। ठीक है, चलिए सेकेंड क्वेश्चन ये बनता है कि क्रिकेट के क्षेत्र में राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार 2020 से किसे सम्मानित किया गया? तो correct answer option number C, Rohit Sharma. ठीक है, और यह सर्वोच्च खेल सम्मान जीतने वाले रोहित शर्मा जो है वो पांचवें एथलीट में शामिल हो गए, यानी कि पांच एथलीट पांचवें नंबर के एथलीट बन चुके हैं। अगर बात करें कि इससे पहले किन किन लोगों को राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार क्रिकेट के क्षेत्र में दिया गया, तो सबसे फर्स्ट नंबर पे आते हैं सचिन तेंदुलकर, जिनको उन्नीस सौ संतानवे और उन्नीस सौ अंठानवे में दिया गया था। सेकेंड नंबर पे बात करें तो महेंद्र सिंह धोनी है, जिनको 2007 में दिया गया था। और थर्ड रैंक की बात करें तो विराट कोहली को 2018 में दिया गया था और ये चौथे बन गए हैं रोहित शर्मा। ठीक है, चलिए थर्ड क्वेश्चन क्या बनता है कि गोपाल स्वामी कस्तूरी रंगन जिनका हाल ही में निधन हो गया वह किस क्षेत्र से संबंधित है? गोपाल स्वामी कस्तूरी रंगन जिनका हाल ही में निधन हो गया वह किस क्षेत्र से जुड़े थे? तो correct answer option number D, cricket से। ठीक है, right answer will be option D. Question number four कह रहा है कि निम्नलिखित में से किसे हॉकी के लिए लाइफ टाइम श्रेणी में द्रोणाचार्य अवार्ड से सम्मानित किया गया? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा? Correct answer will be option B, यानी कि Shri Ramesh Pathania. Option B will be correct answer. यहाँ हम लोगों ने बात किया द्रोणाचार्य अवार्ड, तो द्रोणाचार्य पुरस्कार किस क्षेत्र में दिया जाता है? तो ये जो कि जो कोच होते हैं, जिनको जो एथलीट को सिखाते हैं, उन कोचों को दिया जाता है जो सबसे अच्छे प्रदर्शन करते हैं उनको दिया जाता है। और इसकी स्टार्टिंग कब से की गई थी? पचासी से की गई थी, यानी कि उन्नीस सौ पचासी से इसकी स्टार्टिंग की गई थी, याद रखेंगे। ठीक है, चलिए फिफ्थ क्वेश्चन देखते हैं क्या कह रहा है। किस मंत्रालय ने हरित पथ नामक एक मोबाइल ऐप को लॉन्च किया? किस मंत्रालय ने हरित पथ नामक एक मोबाइल एप्लीकेशन को लॉन्च किया?
तो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, सड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्रालय के द्वारा इसको लॉन्च किया गया। इसका इस्तेमाल क्या होगा? तो राष्ट्रीय राजमार्ग पर वृक्षारोपण की निगरानी के लिए इस ऐप का इस्तेमाल किया जाएगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या बनता है, देखिए किस देश के साथ भारत ने निशस्त्रीकरण और परमाणु हथियार अप्रसार के क्षेत्र पर आभासी विचार विमर्श किया है? राइट आंसर हो जाता है ऑप्शन नंबर ए, दक्षिण कोरिया। ध्यान रखिएगा दक्षिण कोरिया के साथ। नेक्स्ट है कि किस राज्य की पुलिस एक संकल्प बुजुर्गों के नाम अभियान चला रही है? एक संकल्प बुजुर्गों के नाम अभियान चला रही है किस राज्य की police? Right answer will be option C, Madhya Pradesh. ध्यान रखिएगा मध्य प्रदेश की सरकार ने कोविड नाइन्टीन वैश्विक महामारी के दौरान घरों में रहने वाले जो बुजुर्ग लोग हैं, जो असहाय लोग हैं, उनकी सहायता के लिए एक संकल्प बुजुर्गों के नाम अभियान चला रही है। तो काफ़ी अच्छा प्रश्न बन जाता है, याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर एट कह रहा है कि भारत के नए चुनाव आयुक्त के रूप में किसे नियुक्त किया गया? नए चुनाव आयुक्त के रूप में किसे नियुक्त किया गया? इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाता है ऑप्शन बी, यानी कि राजीव कुमार को। अब बात करते हैं कि ये किसका स्थान ग्रहण कर रहे हैं, तो ये स्थान ले रहे हैं अशोक लवासा का। अशोक लवासा जो एशियाई विकास बैंक में उपाध्यक्ष के रूप में शामिल हो चुके हैं, तो इनके स्थान पर अब राजीव कुमार को चुनाव आयुक्त के रूप में नियुक्त किया गया। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं और क्वेश्चन नंबर नाइन देखिए क्या है। भारत के किस पड़ोसी देश में सुनहरे खोल वाले कछुए का जन्म हुआ है? भारत के किस पड़ोसी देश में सुनहरे खोल वाले कछुए का जन्म हुआ है? तो right answer will be option C, Nepal. मैं आपको बता दूं कि नेपाल के धनुषधाम जिले में इस नई प्रजाति के कछुए की खोज की गई है। तो राइट आंसर हो जाता है option number C. Next question कह रहा है कि भारतीय तटरक्षक बल ने किस राज्य में इंटरसेप्टर नाव आई सी जी एस सी फोर फाइव फोर का जलावरण किया है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाता है ऑप्शन नंबर ए, यानी कि गुजरात। ठीक है, ऑप्शन ए यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाता है। लार्सन और टर्बो कंपनी के द्वारा भारतीय तटरक्षक बल के लिए गुजरात के सूरत में एक नई इंटरसेप्टर नाव जलावरण, जो कि जलावरण किया गया, तो ये आप याद रखेंगे। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है, यहाँ पे बात मैंने सूरत की की थी, तो ध्यान रखिएगा हाल ही में जो स्वच्छता सर्वेक्षण जो स्टार्ट किया गया था, हाल ही में जो रिपोर्ट आई थी 2020 की, उसमें फर्स्ट रैंक तो इंदौर था, सेकंड रैंक सूरत ही था, तो ये आप याद रख सकते हैं। क्वेश्चन नंबर इलेवन कह रहा है कि विश्व स्नूकर चैंपियनशिप 2020 का खिताब किसने जीता? विश्व स्नूकर चैंपियनशिप 2020 का खिताब किसने जीता?
तो राइट आंसर हो जाता है ऑप्शन नंबर ए, यानी कि रॉनी ओसुलिवान। ठीक है, रॉनी ओसुलिवान बिल्कुल करेक्ट होगा। अब बात करते हैं कि इन्होंने किसे हराया, तो इन्होंने हराया है किरेन विल्सन को। ठीक है, किरेन विल्सन को। पिछले साल की बात करें तो 2019 में पिछले साल जो रॉनी है वो सेकेंड रैंक पे थे। ठीक है, सेकेंड रैंक पे थे, ये आप याद रखिएगा। केंद्र सरकार ने वर्ष 2020 में कितने लोगों को अर्जुन पुरस्कार के लिए नामित किया है? तो अर्जुन पुरस्कार के लिए बात करें तो ऑप्शन यहाँ पे सी बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा, 27 लोगों को अर्जुन पुरस्कार के लिए नामित किया गया। चार पुरस्कार की बात करें तो चार पुरस्कार के लिए जो कि राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार के लिए, और अगर हम बात करें पंद्रह तो पंद्रह जो है वो जो कि ध्यानचंद पुरस्कार के लिए पंद्रह लोगों को नामित किया गया। तो ये सभी चीज़ आप याद रख सकते हैं। अगला पॉइंट क्या करें कि हाल ही में रक्षा अनुसंधान और विकास संगठन यानी कि डीआरडीओ के अध्यक्ष जी सतीश रेड्डी के कार्यकाल को कितने साल के लिए बढ़ा दिया गया? काफ़ी अच्छा प्रश्न होता है, वीवीआई प्रश्न है, आप इस चीज़ को याद रखिएगा कि जी सतीश रेड्डी के कार्यकाल को कितने वर्षों के लिए बढ़ा दिया गया। तो राइट आंसर यहाँ पे हो जाता है ऑप्शन नंबर डी, दो साल के लिए। डीआरडीओ के अध्यक्ष जो है हाल ही में जो जी सतीश रेड्डी, इनके दो साल का कार्यकाल का विस्तार कर दिया गया। अगस्त 2018 में इनकी नियुक्ति की गई थी दो साल के लिए। ठीक है, तो याद रखेंगे। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ और अगला पॉइंट देखिए क्या है। किस देश के राष्ट्रपति रेचेप तैयप एर्दोआन ने काला सागर क्षेत्र में अब तक का सबसे बड़ा प्राकृतिक गैस भंडार की खोज की घोषणा की है? तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर बी, यानी कि तुर्की। ठीक है, तुर्की बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा। ध्यान रखिएगा रेचेप तैयप एर्दोआन जो है वो तुर्की के राष्ट्रपति हैं। और अगर हम बात करें तुर्की से रिलेटेड दो पॉइंट्स, जैसे कि इसकी राजधानी क्या होती है, तुर्की की राजधानी होती है अंकारा और इसकी जो मुद्रा होती है वो टर्किश लीरा होती है, यानी कि तुर्की को इंग्लिश में टर्किश ही कहते हैं, तो टर्किश लीरा आप इस चीज़ को याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन देखिए क्या है, तेंजिंग नार्गे राष्ट्रीय साहसिक पुरस्कार 2019 किसने जीता है? तो बताइए कि तेंजिंग नार्गे राष्ट्रीय साहसिक पुरस्कार 2019 किसने जीता है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाता है ऑप्शन नंबर ए, यानी कि गजानंद यादव। ठीक है, गजानंद यादव, विंग कमांडर गजानंद यादव ने एयर एडवेंचर श्रेणी में तेंजिंग नार्गे साहसिक राष्ट्रीय पुरस्कार 2019 को जीत लिया। ठीक है, option A will be correct answer. Next question देखिए क्या कह रहा है, किस राज्य के नामची में भारतीय फुटबॉल टीम के पूर्व कप्तान बाईचुंग भूटिया के नाम पर एक स्टेडियम का नाम रखा जाएगा? तो नामची कहाँ पे पड़ता है? ये सिक्किम में पड़ता है। Option A will be a right answer. यह स्टेडियम इनके जन्मस्थल यानी कि बाईचुंग भूटिया के जन्म स्थल के यानी कि दक्षिणी सिक्किम के तिनकितम जिले के करीब में होगा। ठीक है, करीब उसी के लगभग आसपास में है, तो ये आप याद रख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है कि किस राज्य में भारत के सबसे लंबे नदी रोपवे का उद्घाटन किया गया?
तो हाल ही में भारत के सबसे लंबे नदी रोपवे का उद्घाटन किस राज्य के द्वारा किया गया? तो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, असम के सरकार के द्वारा ब्रह्मपुत्र नदी पर जो कि गुवाहाटी और उत्तरी गुवाहाटी को जोड़ने के लिए 1.8 किलोमीटर, ध्यान रखिएगा 1.8 किलोमीटर जो कि भारत का सबसे लंबा रोपवे होगा, ठीक है, ये स्टार्ट किया गया। इसके बारे में आपको अलग से एक पार्टिकुलर वीडियो बना करके काफ़ी अच्छे तरीके से समझाया था, अगर आपने नहीं देखा तो उसको देख करके आप समझ सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि किस संस्था ने शिव नादर विश्वविद्यालय के सहयोग से पर्यावरण के अनुकूल लिथियम बैटरी विकसित की है? तो राइट आंसर हो जाता है option number C, IIT Bombay. Option C will be correct answer, ठीक है। नेक्स्ट देखिए क्या, किस देश ने सफलतापूर्वक ऑप्टिकल रिमोट सेंसिंग उपग्रह गाओफेन 905 लॉन्च किया है? क्या होगा correct answer? Optical remote sensing जो उपग्रह है गाओफेन 905 किसके द्वारा लॉन्च किया है, किस देश के द्वारा? तो correct answer option number D, China के द्वारा लॉन्च किया गया। मैं आपको बता दूं कि चीन के जिउकान सैटेलाइट लॉन्च सेंटर से ये नया ऑप्टिकल रिमोट सेंसिंग उपग्रह को लॉन्च किया गया और यह जो उपग्रह होगा वो पृथ्वी पर वस्तुओं का पता लगाने के साथ साथ उसकी सतह और वायुमंडल एवं महासागर की निगरानी हेतु भी स्थापित किया गया। तो ये चीज़ आप याद रख सकते हैं। अगला पॉइंट क्या कह रहा है कि हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट परिषद ने लिसा स्टालेकर को हॉल ऑफ फेम में शामिल किया, तो वह किस देश से संबंध रखती है? यानी कि लिसा स्टालेकर जो है वो हॉल ऑफ फेम में शामिल हुई हैं, वो किस देश से संबंध रखती हैं? लिसा स्टाले, स्टालेकर कौन है? तो ये है ऑस्ट्रेलिया की कैप्टन। ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाता है। मैं आपको बता दूं कि लिसा इसमें शामिल होने वाली जो कि नौवीं महिला खिलाड़ी बन गई हैं, बन गई हैं और इनके साथ हाल ही में किनको किनको जो कि हॉल ऑफ फेम में शामिल किया गया, तो दक्षिण अफ्रीका के ऑलराउंडर जो है जैक्स कैलिस और साथ ही साथ पाकिस्तान के बल्लेबाज जाहिर अब्बास को भी इसमें शामिल किया गया। तो ये चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट हो जाती है, याद रखिएगा। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ और देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है। अर्जुन मुंडा ने कहा ट्राइब्स इंडिया शोरूम का उद्घाटन किया। अर्जुन मुंडा ने हाल ही में कहाँ पर ट्राइब्स इंडिया शोरूम का उद्घाटन किया? तो करेक्ट आंसर हो जाता है ऑप्शन नंबर डी, मुंबई। केंद्रीय जनजाति मामलों के मंत्री हैं अर्जुन मुंडा और इन्होंने आदिवासी लोगों की आजीविका को बढ़ावा देने के उद्देश्य से ट्राइब्स इंडिया शोरूम नामक पहल को स्टार्ट किया, उद्घाटन किया। और इससे पहले मैंने आपको पिछले वीक में बताया था इनसे जुड़ी कुछ और भी दो पॉइंट्स, जैसे कि इन्होंने हाल ही में महाराष्ट्र के रायगढ़ ज़िले और छत्तीसगढ़ के जो जगदलपुर जिला वहाँ पर ट्राई फूड परियोजना को भी लॉन्च किया था, ठीक है। तो पिछले वीक मैंने आपको ये चीज़ बताई थी। अगला पॉइंट क्या करें कि किस राज्य ने जनजातीय बच्चों को मातृभाषा पढ़ाने के लिए नमथ बसई कार्यक्रम शुरू किया है? तो बताइए कि नमथ बसई कार्यक्रम जो है किसके द्वारा शुरू किया गया, किस राज्य के सरकार के द्वारा?
क्यों? तो जनजातीय बच्चों को मातृभाषा पढ़ाने के लिए नमथ बसई कार्यक्रम शुरू किया गया, जो कि केरल के सरकार के द्वारा। Option number B correct answer हो जाता है। आदिवासी बच्चों के लिए घर घर शिक्षा मुहैया कराने के उद्देश्य से और उन्हें अपनी मातृभाषा के मातृभाषा से अवगत कराने के उद्देश्य से ये नमत बसई कार्यक्रम को शुरू किया गया। ठीक है, तो याद रखिएगा। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। कुडनकुलम परमाणु ऊर्जा संयंत्र जो खबरों में रहा है वह किस राज्य में स्थित है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाता है ऑप्शन नंबर सी तमिलनाडु। राज्य के तिरुनेलवेली जिले में स्थित कुडनकुलम परमाणु ऊर्जा संयंत्र की पहली इकाई 400 मेगावाट बिजली उत्पादन शुरू की है, जो कि हाल ही में ये काफ़ी चर्चा में था। अब मैं आपको बता दूं कि भारतीय और रूसी वैज्ञानिक जल्द ही इसके उत्पादन, जो बिजली की उत्पादन क्षमता है उसको 1000 मेगावाट तक करने के लिए पूरी प्रयास कर रहे हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या कह रहे हैं कि किस राज्य में 108 नए संस्कृत मॉडल स्कूल खोलने की घोषणा की गई है? 108 नए संस्कृत स्कूल, अ, मॉडल स्कूल खोलने की, ठीक है, संस्कृत मॉडल स्कूल खोलने की घोषणा की गई है। तो राइट आंसर हो जाता है ऑप्शन सी हरियाणा। ध्यान रखिएगा हरियाणा। अगला पॉइंट देखिए जो कि काफ़ी वीवीआई प्रश्न यहाँ पे बनता है। भारतीय वायुसेना में कैरियर संबंधी जानकारी प्रदान करने के लिए किस नाम से मोबाइल एप्लीकेशन लॉन्च किया गया? तो राइट आंसर हो जाता है ऑप्शन नंबर सी, यानी कि my Indian air force app. Option number C यहाँ पे करेक्ट हो जाता है। ये किसके द्वारा लॉन्च किया गया? तो यहाँ के जो यानी कि जो अगर हम बात करें एयरफोर्स के जो प्रमुख हैं राकेश कुमार सिंह भदौरिया के द्वारा इसको लॉन्च किया गया। आईएएफ की जो स्थापना हुई थी वो कब हुई थी? यानी कि इंडियन एयरफोर्स की स्थापना कब हुई थी? 1932 में, याद रखिएगा। इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे पड़ता है? न्यू दिल्ली में पड़ता है। ये भी मोस्ट इंपॉर्टेंट हो जाता है। चलिए आगे बढ़ते हैं और अगला पॉइंट देखिए क्या है। हाल ही में किस महाद्वीप को डब्ल्यू एच ओ द्वारा पोलियो मुक्त घोषित किया गया? यानी कि किस कॉन्टिनेंट को पूरी तरह से डब्ल्यू एच ओ के द्वारा पोलियो मुक्त घोषित किया जा चुका है? तो right answer will be option A Africa. ठीक है, अफ्रीका। यानी मैं आपको बता दूं कि अफ्रीका का जो लास्ट देश बचा हुआ था नाइजीरिया, जिसको हाल ही में डब्ल्यू एच ओ ने पूरी तरह से पोलियो मुक्त घोषित किया और उसको घोषित करने के साथ ही जो पूरी तरह से जो अफ्रीका कॉन्टिनेंट है वो आपका डब्ल्यू एच ओ के तहत पोलियो मुक्त घोषित किया जा चुका है। अब यहाँ से एक क्वेश्चन और पूछा जा सकता है कि अब पूरे वर्ल्ड में अब कितने देश बचे हैं जो कि पोलियो से ग्रसित हैं? तो सिर्फ दो देश बचे हुए जो कि पाकिस्तान और अफगानिस्तान, जो कि पोलियो से ग्रसित हैं। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है। भारत पोलियो से मुक्त कब हुआ था? तो 2014 में, ये डेट भी आप याद रखिएगा। ठीक है, इससे अलग से मैंने आपको पार्टिकुलर वीडियो बना करके समझाया था ये सभी चीज़ों को, तो आप वहाँ से भी देख करके सीख सकते हैं। निर्यात तत्परता सूचकांक यानी कि एक्सपोर्ट प्रिपेयर्डनेस इंडेक्स 2020 में कौन सा राज्य शीर्ष स्थान पर है?
तो right answer will be option D Gujarat. Second rank की बात करें तो महाराष्ट्र और थर्ड रैंक पे जो कि तमिलनाडु आता है। ठीक है, इन्होंने निर्यात को बढ़ावा देने के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण भूमिका निभाई है, तो इस वजह से ये आप जो कि टॉप पे देख रहे हैं गुजरात को। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है कि निम्नलिखित जीआई टैग प्राप्त उत्पादों में से किसके लिए ई नीलामी पोर्टल लॉन्च किया गया? तो हाल ही में ई नीलामी पोर्टल लॉन्च किया गया। आपको ये बताना है कि किस जीआई टैग प्राप्त उत्पादों के लिए इसको लॉन्च किया गया। तो right answer will be option number C यानी कि कश्मीरी केसर। ठीक है, ऑप्शन सी करेक्ट आंसर हो जाता है। अगला पॉइंट क्या करें कि विश्व जल सप्ताह 2020 की तिथियां क्या है, यानी कि जो जल सप्ताह मनाया जाता है वो इसका डेट क्या है। तो इसका राइट आंसर हो जाता है ऑप्शन बी 24 अगस्त से 28 अगस्त को मनाया जाता है। 1991 के बाद से पृथ्वी के पानी के मुद्दों और अंतर्राष्ट्रीय विकास संबंधी चिंताओं के संबोधित करने के लिए प्रत्येक वर्ष विश्व जल सप्ताह 2020 यानी कि प्रत्येक वर्ष विश्व जल सप्ताह मनाया जाता है। अगला पॉइंट क्या कह रहा है कि क्रिकेट द्रोण नामक पुस्तक भारत के निम्नलिखित में से किस कोच पर आधारित है? ये इस पुस्तक का विमोचन जो कि अगले सप्ताह जो कि माह में किया जाएगा 2 सितंबर 2020 को किया जाना है, और ये किस पर आधारित है, किस कोच पर आधारित है? तो राइट आंसर हो जाता है ऑप्शन नंबर सी यानी कि Vasudev Jagannath Paranjape. Option C will be correct answer. Most important question होता है, याद रखिएगा। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं और देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है। अंतर्राष्ट्रीय बुकर पुरस्कार 2020 जीतने वाली सबसे युवा लेखक कौन है? मैंने अपने वेबसाइट पे इसके बारे में काफ़ी अच्छे तरीके से आर्टिकल लिख करके आप समझ को समझाया था। अगर आपने उस आर्टिकल को नहीं पढ़ा तो वहाँ पे आप जाकर के पढ़ सकते हैं। अंतर्राष्ट्रीय बुकर पुरस्कार 2020 जीतने वाले सबसे युवा लेखक की बात करें तो ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा, Marieke Lucas Rijneveld. Option D will be correct answer. ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं और देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है, किस देश में खुदाई के दौरान 3800 साल पुरानी किराट देवी की मूर्ति मिली है? 3800 साल पुरानी किराट देवी की मूर्ति मिली है किस देश में खुदाई के दौरान? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाता है ऑप्शन नंबर बी यानी कि नेपाल में खुदाई के दौरान ये प्राप्त हुई है ये मूर्ति, जो कि 3800 साल पुरानी मानी जा रही है। वर्ष 2020 के 20 के राष्ट्रीय शिक्षक पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया? राष्ट्रीय शिक्षक पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया वर्ष 2020 के राष्ट्रीय शिक्षक पुरस्कार? तो करेक्ट आंसर हो जाता है सुधा पेनुली। ऑप्शन नंबर यहाँ पे बी करेक्ट आंसर हो जाता है सुधा पेनुली। ठीक है, option B will be a right answer. Next question है कि लॉन्च पुस्तक national security challenge young scholars perspective का विमोचन किसने किया?
तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाता है ऑप्शन नंबर ए, यानी कि general Manoj Mukund Naravane. Option A will be correct answer, जो कि आर्मी चीफ है। और ये फ्रेंड्स जो पुस्तक है वो भारत की राष्ट्रीय सुरक्षा और देश के युवाओं के बीच रणनीतिक सोच की विकसित करने के लिए, रणनीतिक सोच को विकसित करने हेतु इस उद्देश्य से इस पुस्तक को लॉन्च किया गया। तो ये काफ़ी अच्छी बुक हो जाती है, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या रहा है कि किस बैंक ने अपने ग्राहकों के डिजिटल अनुभव को बेहतर बनाने के लिए एडोब के साथ समझौता किया है? बताइए कि एडोब के साथ हाल ही में समझौता किया है कि इस बैंक ने अपने ग्राहकों को डिजिटल अनुभव को बेहतर बनाने के लिए। तो राइट आंसर हो जाता है ऑप्शन नंबर ए, यानी कि H D F C bank. ठीक है, H D F C bank बिल्कुल करेक्ट हो जाता है। तो देखिए आज की इस वीडियो में हम लोगों ने टोटल 35 मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को कवर किया है। आई होप कि आप लोग को आज की वीडियो ज़रूर अच्छी लगी होगी। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, नीचे कमेंट्स करके बताइए कि आपने आउट ऑफ 35 से कितना स्कोरिंग किया है। और साथ ही साथ इसका PDF आप नीचे दिए गए डिस्क्रिप्शन लिंक के थ्रू डाउनलोड कर सकते हैं या फिर आपको Telegram ग्रुप पे PDF प्रोवाइड करा दी जाएगी। ठीक है फ्रेंड्स, तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ। Thanks for watching, keep watching, keep learning, have a good day.